Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। रेडी स्टार्ट। जून में भारत ने फ़िल्म उद्योग के अपने दो चमकते सितारों को खोया, एक सुशांत सिंह राजपूत और दूसरी प्रेक्षा मेहता। दोनों ने फ़िल्म और टीवी इंडस्ट्री के अपने छोटे से करियर में बड़ा नाम कमाया। दोनों की पृष्ठभूमि किसी फिल्मी खानदान की नहीं थी। अपनी अपनी जन्मभूमि से चमक दमक और अच्छी अच्छी प्रतिभाओं को लील जाने के लिए बदनाम माया नगरी में आए। प्रतिभा से अपनी जगह बनाई, लेकिन एक सीमा के आगे उसके रस्मों रिवाज से लड़ नहीं पाए। हार भी ऐसी मानी कि आत्महत्या के रास्ते अपने आप को इस निष्ठुर संसार से ही उठा डाला। गुरुवार को ऐसे ही एक अन्य हादसे में मराठी फ़िल्मों के नामी अदाकार आशुतोष भाकरे ने आत्महत्या कर डाली। भाकरे की पत्नी माधुरी देशमुख खुद भी मराठी फ़िल्मों की अच्छी अभिनेत्री हैं। ये तो ताज़ा उदाहरण हैं, जिनमें सुशांत की सचिव दिशा द्वारा उससे कुछ ही दिन पहले की गई आत्महत्या भी शामिल है। अन्यथा तो अरबों खरबों के इस उद्योग का इतिहास ऐसे ही दुखद अध्यायों से भरा पड़ा है। गुरुदत्त क्या कमाल की प्रतिभा थे, लेकिन उन्होंने भी अपना अंत इसी रास्ते से किया। बालिका वधू सीरियल में आनंदी के रोल से मशहूर हुई प्रत्यूषा बनर्जी भी ऐसी ही दर्दनाक मौत का शिकार हुई। पैरा चेंज। इस सब का अर्थ यह है कि भारतीय फ़िल्म उद्योग भी कमोबेश उन्हीं तमाम बुराइयों से घिरा हुआ है, जिनसे हमारा राजनीतिक उद्योग। अच्छे और भले लोग हर क्षेत्र में होते हैं, पर यहाँ चोट उन बहुसंख्यक लोगों पर है, जिन्होंने समाज सेवा के इस पुनीत काम को अनाप शनाप धन कमाने या फिर अपनी प्रसिद्धि का ज़रिया बना लिया है? क्या वंशवादी या धन बल की राजनीति के मौजूदा दौर में कोई आम आदमी राजनीति में कामयाब हो सकता है? यदि लाखों में कोई एक होता भी है तो उसे किसी बड़े नेता की सरपरस्ती या फिर उसके कैंप का ठप्पा चाहिए। और यदि वह कोई महिला है तो उसे कितने पापड़ बेलने पड़ेंगे, न कोई जानता है और न ही बेलने के बाद वह किसी को बताना चाहती है। फ़िल्म इंडस्ट्री में जो कुछ भी हो रहा है, उससे अनजान कोई नहीं है। कोरोना की वजह से आई मंदी का अवसाद तो पाँच माह की समस्या है, पर इस इंडस्ट्री का संघर्ष और अवसाद तो दशकों का है। प्रश्न यह है कि इस उद्योग में शारीरिक, मानसिक और अन्य तरीकों से जो शोषण चल रहा है, वह कैसे रुके? काम के लिए होने वाली खेमेबंदी कैसे रुके? और बिना किसी अतिरिक्त भुगतान के किए काम का पूरा भुगतान कैसे मिले? पहले इस उद्योग के पुरुष ही हर तरह के शोषण के लिए कलंकित होते थे। आज वह काम महिलाएँ भी करने लगी हैं। सही गलत जाँच से साबित होगा, लेकिन सुशांत का मामला ताज़ा उदाहरण है। सारी समस्या का एक पहलू इसका अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप भी है। तब प्रश्न यह है कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधे और कैसे बांधे? कानूनों का निर्माण करके ऐसी किसी समस्या का समाधान नहीं किया जा सकता। स्वयं इंडस्ट्री के पाक साफ लोगों को ही कमान संभालनी होगी, तभी गंगा साफ होगी, नहीं तो वह मैली की मैली ही रह जाएगी। स्टॉप।